हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। मैं हूं Visvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट excel में अप एंड डाउन एरो का सिंबल कैसे बनाते हैं शॉर्टकट की से, यानी कि उसका ऑल्ट कोड क्या है वो जानेंगे। मैंने यहाँ पर ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ओपन किया हुआ है क्योंकि मेरे कीपैड में न्यूमेरिक कीपैड नहीं है, मतलब मेरे कीबोर्ड में न्यूमेरिक कीपैड नहीं है, जो ये राइट साइड में होता है। ठीक है, तो अगर आपके कीबोर्ड में न्यूमेरिक कीपैड है तो आपको इस ऑन स्क्रीन कीबोर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले वहां पर क्लिक कर दीजिए जहां पर आपको अप एंड डाउन एरो का सिंबल बनाना है। तो मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, ठीक। उसके बाद मैं अपने कीबोर्ड में ऑल्ट बटन दबा करके रखूंगा। तो जब आप अपने कीबोर्ड में ऑल्ट बटन दबाएंगे तो यहाँ पर देखिए ऑन स्क्रीन कीबोर्ड में जो ऑल्ट बटन है वो ब्लू कलर से हाईलाइट हो गया। अब हमें ऑल्ट बटन दबाए रहना है और यहाँ न्यूमेरिक कीपैड साइड में 2 और 3 टाइप करना है, यानी कि 23 टाइप करना है। उसके बाद जैसे ही ऑल्ट बटन आप छोड़ेंगे तो ये देखिए अप एंड डाउन एरो का सिंबल बन गया।